हम खाना तो पूरा बना ही लेते हैं, पर साइड में हमें चाहिए होता है कभी सैलेड या फिर कभी अचार या फिर दही या रायता। तो आज मैंने सोचा कि Side dish में हम बनाते हैं ये Lachha Payaj। जब भी हम कोई रेस्टोरेंट्स में जाते हैं या शादियों में जाते हैं तो ये Lachha Payaj ज़रूर होता है और ये इतना बढ़िया लगता है ना रोटी सब्जी के साथ, या फिर कोई भी बढ़िया सी मसालेदार सब्जी और पराठा मिल जाए तो उसके साथ भी ये लच्छा पर प्याज जो है ना इतना अच्छा लगता है। तो उसके लिए देखिए आपको ले लेना है प्याज। अब Lachha Payaj है तो उसके लिए प्याज आपको अच्छा लेना है, एकदम बड़ा लीजिएगा प्याज। और इसके ऊपर का छिलका आपको इस तरह से निकाल लेना है। उसके बाद ये जो बीच में इसका वाइट वाला पार्ट होता है ना, वो भी आपको थोड़ा सा कट कर लेना है। अब प्याज को देखिए इस तरह से गोल गोल आपको कट करना है। थोड़ी सी मोटी स्लाइसेस रखिएगा, ज़्यादा पतली नहीं कीजिएगा। अब देखिए ये प्याज को गोल गोल कट करने के बाद इसकी हम रिंग्स निकाल लेंगे इस तरह से। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे की हमें इस तरह से रिंग्स निकाल लेनी है और प्याज को यानी समझ लीजिए अलग-अलग कर लेना है। इस तरह से मैंने ये दोनों प्याज को कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी ले लिया नॉर्मल मटके का। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आइस क्यूब्स यानी कि बर्फ़ के टुकड़े। और ये ठंडे पानी के अंदर ना हमें ये प्याज जो हमने रिंग्स निकाल के रखी है ना, तो ये बस प्याज को हमें ये ठंडे पानी के अंदर 10 से 15 मिनट तक रख देना है। अब इसलिए रखना है, इससे क्या अगर ठंडे पानी में आप इसे रखेंगे ना तो ये लंबे समय तक क्रंची रहेगा। अगर आप ठंडे पानी में इसे नहीं रखते ना तो ये बस मसाले डालकर जब आप इसे थोड़ी देर के बाद खाएँगे तो ये सॉफ्ट हो जाएगा। इसलिए इसे ठंडे पानी में ज़रूर रखिएगा। 10 से 15 मिनट के बाद इसे निकाल लीजिए। उसके बाद इसके अंदर नमक, मिर्च, थोड़ा सा काली मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला और गरम मसाला। मसाले नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें प्याज के अंदर। बस इन सभी को आपको अच्छे से मिला लेना है। और इसके बाद इसे और चटपटा बनाने के लिए आधा नींबू का रस डाल देंगे और नींबू का रस डालने के बाद थोड़े से धनिया के पत्ते और अच्छे से मिला लीजिए। तो तैयार है ये बढ़िया सा Lachha Payaj। बस इसे ठंडे पानी में रखना ना भूलें ताकि ये क्रंची रहे लंबे समय तक। जब खाएं आप इसे मज़ा आ जाए आपको। तो ये Lachha Payaj बनाना बहुत ही आसान है। तो अब अचार, रायता थोड़ा सा भूल जाए, बनाइए Lachha Payaj। मसालेदार सब्जी पराठे के साथ ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो घर पर इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाना भी आसान है, बस जैसे मैंने आपको कहा बस वैसे स्टेप्स फॉलो कीजिएगा तो इतना बढ़िया Lachha Payaj बनेगा ना, ये बहुत ही चटपटा भी लगता है। ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।